यहन्ना का प्रकाशित वाक्य बारवा अध्याय फिर स्वर्ग पर एक बड़ा चिन्ह दिखाई दिया अर्थात एक स्त्री जो सूर्य ओढ़े हुए थी और चांद उसके पाउं तले था और उसके सिर पर बारह तारों का मुकुट था और वह गर्भवती हुई और चिलाती थी क्योंकि प्रसव की पीड़ा उसे लगी थी और वह बच्चा जन्ने की पीड़ा में थी और एक और चिन्ह स्वर्ग पर दिखाई दिया और देखो एक बड़ा लाल अजगर था जिसके साथ सिर और दस सींग थे और उसके सिरों पर साथ राज मुकुट थे और उसकी पूँच ने आकाश के तारों की एक तिहाई को खीच कर प्रत्वी पर डाल दिया और वह अजगर उस त्री के सामने जो जच्चा थी खड़ा हुआ कि जब वह बच्चा जने तो उसके बच्चे को निगल जाए और वह बेटा जनी जो लोहे का दंड लिये हुए सब जातियों पर राज्य करने पर था और उसका बच्चा एका एक परमेश्वर के पास और उसके सिहासन के पास उठा कर पहुँचा दिया गया और वह स्त्री उस जंगल को भाग गई जहां परमेश्वर की ओर से उसके लिए एक जगह तयार की गई थी कि वहाँ वह 1260 दिन तक पाली जाए फिर स्वर्ग पर लडाई हुई मिकाईल और उसके स्वर्ग दूत अजगर से लडने को निकले और अजगर और उसके दूत उससे लड़े परंतु प्रबल न हुए और स्वर्ग में उनके लिए फिर जगह न रही और वह बड़ा अजगर अर्थात वही पुराना सांप जो इबलीस और शेतान कहलाता है और सारे संसार का भरमाने वाला है प्रत्वी पर गिरा दिया गया और उसके दूत उसके साथ गिरा दिये गये फिर मैंने स्वर्ग पर से यह बड़ा शब्द आते हुए सुना कि अब हमारे परमेश्वर का उधार और सामर्थ और राज्य और उसके मसीह का अधिकार प्रगट हुआ है क्योंकि हमारे भाईयों पर दोश लगाने वाला जो रात दिन हमारे परमेश्वर के सामने उन पर दोश लगाया करता था गिरा दिया गया और वे मेमने के लोहु के कारण और अपनी गवाही के वचन के कारण उस पर जैवंत वे और उन्होंने अपने प्राणों को प्रिय न जाना यहां तक की मृत्यु भी सहली इस कारण हे स्वर्गो और उन में के रहने वालो मगन हो हे प्रत्वी और समुद्र तुम पर हाए क्योंकि शैतान बड़े क्रोत के साथ तुम्हारे पास उतर आया है क्योंकि जानता है कि उसका थोड़ा ही समय और बाकी है और जब अजगर ने देखा कि मैं प्रत्वी पर गिरा दिया गया हूँ तो उस स्त्री को जो बेटा जनी थी सताया और उस स्त्री को बड़े उकाब के दो पंक दिये गए कि साप के सामने से उड़कर जंगल में उस जगे पहुँच जाए जहां वह एक समय और समयों और आधे समय तक पाली जाए और साप ने उस स्त्री के पीछे अपने मुह से नदी की नई पानी भाया कि उसे इस न अजगर स्त्री पर क्रोधित हुआ और उसकी शेश संतान से जो परमेश्वर की आज्याओं को मानते और ईश्यू की गवाही देने पर स्तिर हैं लड़ने को गया और वह समुद्र के बालू पर जाख़़ा हुआ